हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Vicky Sehrawat. अभी फ़िलहाल एक नई कंट्रोवर्सी स्टार्ट हो गई है जो कि स्टार्ट हुई है यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद से। तो वहाँ पे क्या हुआ है कि जो एक कंट्रोवर्शियल बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री है जिसका नाम है इंडिया द मोदी क्वेश्चन, उसकी स्क्रीनिंग हुई है। तो उसको लेकर अभी बवाल हो गया है यूनिवर्सिटी की एडमिनिस्ट्रेशन के साथ और स्टूडेंट्स का। तो क्या हुआ है कि जो ये डॉक्यूमेंट्री है इसको स्क्रीन किया गया है एक shopping complex में जो कि नॉर्थ कैंपस में किया गया था लास्ट सैटरडे को। तो उसके बाद से ये जो कंट्रोवर्सी है ये एक क्या हो जाता है, इसका एक रूप चेंज हो जाता है। तो जो ABVP है, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद, तो उसने एक कंप्लेंट लॉन्च की है जो कि एडमिनिस्ट्रेशन है यूनिवर्सिटी का उसके पास। तो उन्होंने ये बोला है कि जो स्पोक्स पर्सन है यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद के, तो उन्होंने ये बोला है कि उन्होंने डिटेल रिपोर्ट को मंगवाया है जो कि सिक्योरिटी डिपार्टमेंट है कैंपस का उनसे। तो जो union ministry of information and broadcasting है उसने एक डायरेक्शंस इशू की थी कि जो ये फर्स्ट एपिसोड है BBC Documentary का, इसको ब्लॉक कर दिया जाए, जो कि यूट्यूब और ट्विटर जो दो बड़े प्लेटफॉर्म हैं वहाँ पे इनको ब्लॉक करने के लिए बोला गया है, जो जिसका नाम था the India the Modi question. तो इस फर्स्ट एपिसोड को इन्होंने ब्लॉक करने के लिए बोला है मिनिस्ट्री ने। तो उसके बाद जो ABVP है वो ये बोलती है कि जो ये स्क्रीनिंग हुई है, ये ब्रॉडकास्टिंग की गई है, इसका डॉक्यूमेंट्री जो कि बैंड है, जो कि GovernmentofIndia ने इसको बैन कर दिया है, तो उसके बाद भी इसकी ब्रॉडकास्टिंग की गई है। तो ये बोल चाहते हैं कि जो अथॉरिटीज़ है वो इसके बारे में इंक्वायर करे और जो अप्रोप्रिएट एक्शन है इंसिडेंट के अगेंस्ट वो लिया जाए। क्योंकि हम देख रहे हैं पिछले कुछ टाइम से जब से ये बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री रिलीज़ हुई है जो कि बेस है 2002 के GujratRiots पे, तो इसके क्या हुआ है कि हमने देखा है कि जो यूके के जो प्राइम मिनिस्टर हैं वहाँ पे भी उनसे सवाल पूछा गया था। एक पाकिस्तानी जो वहाँ के मेंबर है पार्लियामेंट के, उन्होंने एक सवाल पूछा था उनसे, तो उन्होंने भी उसका जवाब दिया। उसके बाद भी इसकी कंट्रोवर्सी आई। अभी फ़िलहाल जो यूएस है उनसे भी इसके बारे में सवाल पूछा गया BBC Documentary से रिलेटेड। जो हमारे यहाँ के मिनिस्टर्स हैं वो भी जो इसके जो लिंक है उसको SHARE कर रहे हैं different different social media platform पे। तो इसकी जो कंट्रोवर्सी है वो रुकने का नाम ले ही नहीं रही है, बार बार किसी न किसी रूप में कंट्रोवर्सी स्टार्ट हो रही है। तो जो ABVP है वो ये बोलती है कि हमने अभी तक फ़िलहाल कोई पुलिस कंप्लेंट नहीं की है, यानी कि जो हमारी सेंट्रल वर्किंग कमेटी मेंबर्स हैं और जो स्टूडेंट हैं वो ये बोलते हैं कि जो इस बात पे क्या है कि अभी फ़िलहाल हमने पुलिस तक नहीं पहुँचे हैं, अगर उन्होंने अगर एक्शन नहीं लिया तो पुलिस के पास भी जाएंगे और अपनी प्रोटेस्ट भी करेंगे इसके अगेंस्ट। तो वो सिर्फ अभी तक यूनिवर्सिटी जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसी के पास अप्रोच किया है उन्होंने, और जो अथॉरिटी कंसर्न है उनको इस बाबरे मामले में बताया है। पर वो ये बोल रहे हैं कि जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो इस इशू पे क्वाइट है। तो एक नोटिस जो हुआ जारी किया गया था स्क्रीनिंग और डिस्कशन के लिए बीबीसी की जो ये डॉक्यूमेंट्री है, तो उसको जिसको साइन किया था वो किया था fraternity movement university of Hyderabad ने। इसमें कम से कम भी ये अनुमान लगाया गया है कि जो 70 से 80 बच्चे हैं उन्होंने इस डॉक्यूमेंट्री की स्क्रीनिंग को, इवेंट को अटेंड किया है। और जो यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद के student union general secretary Gopi Swami हैं, वो ये बोलते हैं कि जो लोग हैं, जो people outside the campus are being misled on the matter, क्योंकि जो ये लोग हैं उनको मिसलीड करा गया है, क्योंकि जो ये मैटर है ये रिजॉल्व हो चुका है ऑलरेडी पहले ही कोर्ट के द्वारा। तो अब दोबारा से इस इशू को क्या एक आग दी जा रही है बार बार और लोगों को मिसलीड किया जा रहा है कि जो इंसिडेंट एक्चुअल हुआ क्या था और उसके पीछे रीजंस क्या थे। तो लोगों को इस मामले में बहुत ही ज़्यादा एक अलग रास्ता दिखाया जा रहा है। जो कुछ जो बच्चे हैं वो ये भी बोल रहे हैं, मेंबर्स डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस के, यूनिवर्सिटी के, वो ये बोल रहे हैं कि जो स्क्रीनिंग हुई है ये बहुत ही पीसफुली हुई है, क्योंकि वो इसके फेवर में हैं। वो ये बोलते हैं कि यहाँ पे कोई ऑब्जेक्शन और कोई टेंशन नहीं हुई है इसके बाद। और जो ये डॉक्यूमेंट्री है इसको कोई सिर्फ ब्लॉक किया गया है, ना कि इसको बैन किया गया है, यानी कि इसको सिर्फ कुछ प्लेटफॉर्म पे ही ब्लॉक किया गया है। तो ये एक कोई ऐसा टॉपिक या ऐसे इशू नहीं है जिसको GovernmentofIndia ने बिल्कुल ही बैन कर दिया हो। तो कुछ लोग इसके फेवर में भी आ रहे हैं। जो यूनियन ऑफ हैदराबाद के स्टूडेंट, जो प्रेसिडेंट है वहाँ के, वो ये बोलते हैं कि जो ABVP है उसको क्या बोलते हैं कि BJP गवर्नमेंट जो सेंटर में है उसकी एजेंट की तरह ये काम कर रही है। और जो ये एक्शन लिया, अगर वो ये बोल रहे हैं कि अगर किसी ने इसके खिलाफ अगर एक्शन लिया स्क्रीनिंग के खिलाफ, तो हम भी उनके साथ खड़े हैं और हम भी प्रोटेस्ट करेंगे इनके फेवर में। यानी कि यहाँ पे क्या हुआ है कि जो डिफरेंट डिफरेंट यूनियन, जो यूनियन या, या कोई ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो एक दूसरे के अगेंस्ट क्या कमेंटबाजी करनी स्टार्ट कर दी और एक दूसरे के खिलाफ खड़े हो गए हैं। उन्होंने ये भी बोला है कि जो ये फिल्म है ये किसी बैंड ऑर्गेनाइजेशन ने नहीं बनाई है, ये एक मीडिया ऑर्गेनाइजेशन ने बनाई है जिसका नेटवर्क वर्ल्ड वाइड है और इसको किसी ने, गवर्नमेंट ने या किसी भी कोर्ट ने इसको बैन नहीं किया है। और हमारा जो देश है वो ऐसा एक देश है जहाँ पे एक कल्चर है डिस्कशन और डिबेट का UniversityCampuses में, तो उसको इनकरेज किया जाना चाहिए। तो अलग-अलग लोगों की अलग-अलग क्या है बातें, तो इसी को देखते हैं कि ये जो कंट्रोवर्सी है ये कितना बड़ा रूप लेती है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। Thank you friends, thank you so much.